Hello everyone, I am Meera Kataria and welcome back to my channel the WoW Factor. So friends, आज का वीडियो बहुत इंटरेस्टिंग होने वाला है क्योंकि आज इस वीडियो में मैं आप लोगों को सिखाने वाली हूँ ये खूबसूरत सी वॉल हैंगिंग बनाना। बहुत ईजी है, ज़्यादा कुछ चीज़ें इसमें लगती नहीं हैं। तो चलिए without wasting any time video start करते हैं और सीखते हैं खूबसूरत सी वॉल हैंगिंग बनाना। सो फ्रेंड्स, सबसे पहले क्या करना है, मैंने इस तरीके से दो सर्कल काट लिए हैं। मुझे जितने बड़े सर्कल चाहिए आप उतने बड़े सर्कल काट लीजिए। तो इस तरीके से मैंने प्लेट से मार्क करके सर्कल को काट लिया है। अब मैं क्या करने वाली हूँ, इस तरीके से जूट का कपड़ा मेरे पास है, उस जूट के कपड़े पे मैं इस सर्कल का मेजरमेंट लेने वाली हूँ कुछ इस तरीके से। मेजर करने के बाद आपको क्या करना है, इस जूट के जिस पे आपने मेजरमेंट लिया है, इसकी शेप ड्रॉ करी है, उसको कट कर लीजिए। तो कट करने के बाद अब मैं क्या कर रही हूँ, जो आपका कार्डबोर्ड है सर्कल शेप में कटा हुआ, उस पर इस तरीके से फेविकॉल, फेविक्विक, ग्लू कुछ भी है जो जिससे चिपक जाए, आप उस पर इस तरीके से स्प्रेड कर लीजिए। आपको ध्यान रखना है कि आपको कॉर्नर्स पे ज़्यादा फोकस करना है when you spreading the Fevicol. तो आप अच्छे से स्प्रेड कर लीजिए, ऑल ओवर द कॉर्नर्स जो हैं उसको कवर कर लीजिए। और ये देखिए मेरी बेटी भी आ गई है मेरी हेल्प के लिए। तो इस तरीके से कुछ मैंने इसको अच्छे से स्प्रेड कर लिया है। अब जो दूसरा वाला है उस पर भी मैं इसको अच्छे से स्प्रेड कर लेती हूँ। सो दोनों कार्डबोर्ड पे मैंने स्प्रेड कर लिया है। अब जो मैंने शेप कटिंग करी थी जूट के ऊपर, वो मैं शेप इसके ऊपर इस तरीके से रख देती हूँ और इसे अच्छे से प्रेस कर देती हूँ सो that कि ये इस अपनी पोजीशन पे अच्छे से चिपक जाए। तो जैसे कि आप देख रहे हैं मैं अच्छे से प्रेस कर रही हूँ। जो साइड्स हैं उनको आपको अच्छे से प्रेस करना है ताकि वो निकले नहीं, उतरे नहीं। तो इस तरीके से प्रेस कर दीजिए। तो ये देखिए इस तरीके से जो इसका सरफेस है वो रेडी हो गया है। आप चाहें तो आप इस पे जूट की रस्सी भी सर्कल सर्कुलर मोशन में इस पे लपेट सकते हैं, तो आपके पास ऐसा एक और लुक क्रिएट हो जाएगा। लेकिन मैंने इसको दोनों को सेम डिज़ाइन देने का डिसाइड किया है। तो जो मैं अपना डिज़ाइन चाहती हूँ उसके लिए मुझे सरफेस पे जूट का कपड़ा लगाना है, तो मैंने इस तरीके से इसके ऊपर कपड़ा लगाया। आप चाहें तो कलरफुल या प्लेन या कुछ भी तरीके का कपड़ा चिपका सकते हैं।
तो देखिए दोनों चीज़ें रेडी हो चुकी हैं। अब मैं इसके जो साइड्स हैं उसको कवर करने वाली हूँ। उसको कवर करने के लिए मेरे पास इस तरीके की जूट की रस्सी है जिसके ऊपर थोड़े से लीव्स चिपके हुए हैं, वो प्लेन नहीं है क्योंकि मुझे प्लेन रस्सी नहीं चाहिए थी। अगर आप चाहते हैं प्लेन से इसको आउटलाइन देना, आप प्लेन से भी दे सकते हैं, उसके ऊपर लीव्स चिपका सकते हैं, कुछ भी चिपका सकते हैं। It's completely depend on your choice कि आप क्या चाहते हैं, किस तरीके का डिज़ाइन चाहते हैं। तो सबसे पहले मैं कॉर्नर पे ग्लू लगा लेती हूँ, ग्लू सारे साइड्स पे ग्लू लगा लेती हूँ। ग्लू लगाने के बाद मैं ये जो जूट की रस्सी है इसको कुछ इस तरीके से चिपकाते हुए, प्रेस करते हुए इसको इसी डायरेक्शन में इस पर लगा देती हूँ। आपको साथ साथ इसको प्रेस करना है ताकि ये अच्छे से चिपक जाए, उतरे नहीं। तो इस तरीके से मैं मैं बेसिकली आप चाहें तो कुछ और भी चिपका सकते हैं, जैसे मैंने बताया आप चाहें लेस चिपका सकते हैं, मोती के लेस चिपका सकते हैं, क्रोशिया लेस चिपका सकते हैं या सिर्फ पर्ल से डेकोरेट कर सकते हैं। बट मेरे डिज़ाइन के अकॉर्डिंगली, मेरे जो मैं चाहती हूँ डिज़ाइन क्रिएट करना उसके अकॉर्डिंगली ये जो जूट की रस्सी है परफेक्टली इसके साथ जा रही है, तो मैं इसलिए इसको चिपका रही हूँ यहाँ पर। तो नेक्स्ट क्या करने वाली हूँ मैं, मैं इसके ऊपर लिखने वाली हूँ गुड वाइब्स। मेरे पास कुछ इस तरीके के अल्फ़ाबेट्स हैं, वुडन के अल्फ़ाबेट्स हैं। अगर आपके पास वुडन के अल्फ़ाबेट्स नहीं हैं तो आप किस तरीके से उसको और उसमें क्रिएट कर सकते हैं, ये मैं अभी आपको दिखाऊंगी। अच्छा, मैं यहाँ पे लिखने वाली हूँ गुड। तो जो मेरे पास अल्फ़ाबेट है उसके ऊपर मैं इस तरीके से ग्लू लगा देती हूँ और इसको चिपकाना शुरू करती हूँ। आप चाहें कुछ भी लिखना चाहें वो लिख सकते हैं, welcome home, good vibes, जो भी आपको कोटेशन अच्छी लगती है आप वो लिख सकते हैं, जो भी टैगलाइन आपको अच्छी लगे। मैं यहाँ पे गुड वाइब्स लिख रही हूँ। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे इसको, ये वाले जो अल्फ़ाबेट्स हैं ये बहुत ईज़िली मिल जाते हैं, आप ऑनलाइन भी सर्च करेंगे तो मिल जाएंगे। क्राफ्ट एंड की शॉप पे ट्राई करेंगे तो भी मिल जाएंगे, स्टेशनरी शॉप पे भी मिल जाएंगे। आप चाहें तो इनको ख़ुद भी क्रिएट कर सकते हैं। तो इनको ख़ुद को क्रिएट करने का जो तरीका है वो भी मैं इस वीडियो में आपको बताऊंगी कि आप किस तरीके से इन अल्फ़ाबेट्स को क्रिएट कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे इसको चिपका रही हूँ। तो ये देखिए गुड जो है वो चिपका दिया है मैंने, जिस तरीके से आप देख रहे हैं। मैंने एक नीचे हल्की सी लाइन ड्रॉ करी है ताकि जो मैं लिख रही हूँ वो बिल्कुल स्ट्रेट आए। तो गुड वाइब्स है वो मैंने इस तरीके से लिख दिया है। तो दोनों पे इस तरीके से मैंने चिपका दिया है। तो चिपकाने के बाद अब मैं क्या करने वाली हूँ, जो इसके साइड्स हैं, जो जो इसकी पूरी सर्कुलर साइड है, इस सर्कल साइड पे मैं इसको, आपको दिख रहा होगा काफ़ी प्लेन दिख रहा है, तो इसको मैं कवर करने वाली हूँ। इसको कवर करने के लिए मैंने क्या किया है, मेरे पास कुछ इस तरीके के सनफ्लावर्स हैं बने हुए, तो उन सनफ्लावर से मैं इसको, इसका जो साइड्स है वो क्रिएट करूँगी। तो इस तरीके से ग्लू लगाने के बाद मैं एक एक सनफ्लावर इस तरीके से चिपका रही हूँ।
आप चाहें कोई भी डिज़ाइन क्रिएट कर सकते हैं किसी भी तरीके के फ्लावर के साथ, जो भी आपके दिमाग में आइडिया है उसको क्रिएट कर सकते हैं। तो इस मैं जो आ, मेरी थीम के अकॉर्डिंगली मैं इसको इस तरीके से क्रिएट कर रही हूँ। तो कुछ इस तरीके से फ्लावर मैंने यहाँ पे लगा दिया है हाफ उसमें। और उसके बाद मेरे पास कुछ इस तरीके के वाइट कलर के फ्लावर्स हैं और वो मैं इसको साइड्स पे चिपका देती हूँ ऐसे। और दूसरी वाली साइड है उस पर भी मैं इतने ही फ्लावर चिपका देती हूँ। तो ये देखिए कुछ इस तरीके से मैंने यहाँ पे बना दिया है। अब आप देख रहे होंगे ऊपर वाला पोर्शन अभी खाली है, तो उसको कैसे कवर करेंगे। उसको कवर करने के लिए मैंने क्या किया, इस तरीके के पर्ल आते हैं, तो इन पर्ल्स को मैं यहाँ पे चिपकाने वाली हूँ ताकि जो फ्री स्पेस है वो तो कवर हो ही जाए, लेकिन वो जो स्पेस जो मैं कवर कर रही हूँ वो ज़्यादा भरा हुआ ना लगे, ज़्यादा ओवर ना जाए। तो इसलिए मैं उसके लिए ये पर्ल्स जो है वो चिपकाने वाली हूँ। ये देखिए इस तरीके से पर्ल चिपका के इनको प्रेस कर दीजिए और ये देखिए आपके सामने रेडी है। और जो दूसरा वाला है उसको भी मैंने सेम ऐसी एज it is he ready किया है, फ्लावर लगा के डिफरेंट कलर के, और उसको पर्ल से डेकोरेट कर दिया है। अब मैं क्या करने वाली हूँ, आप देख रहे होंगे इसका सरफेस जो है वो थोड़ा सा प्लेन है, हल्का सा, और थोड़ा सा उसको और भरा जाए, थोड़ा और अच्छा लगे वो देखने में। तो उसके लिए मैं क्या करने वाली हूँ, इस तरीके के फ्लावर्स आते हैं प्लास्टिक के, तो मैं क्या करने वाली हूँ, जो प्लास्टिक के फ्लावर्स होते हैं वो इस पर चिपकाने वाली हूँ। इसमें मेरी बेटी जो है वो हेल्प करेगी मुझे चिपकाने में। तो ये देखिए इस तरीके से मैं यहाँ पे ग्लू लगा देती हूँ पहले। आप पूरे उस पर ग्लू लगा लीजिए पहले, जहाँ जहाँ आप चाहते हैं कि आपका फ्री स्पेस आपको दिख रहा है तो वहाँ पे उसको लगा लीजिए। आप चाहें तो इसकी जगह कोई छोटे छोटे स्टार्स लगा सकते हैं, कोई छोटे छोटे you know glitter लगा सकते हैं, बट मेरे पास इस तरह के कलरफुल नियॉन कलर्स में फ्लावर्स थे जो लाइट आप बंद करेंगे तो वो हाईलाइट होंगे। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे ये चिपका रही हूँ। आप देख रहे होंगे मेरी बेटी भी मेरी हेल्प कर रही है। बहुत इंपॉर्टेंट है जब आप कुछ करें, कुछ क्रिएट करते हैं तो अपने बच्चों को अपने आसपास रखिए, ताकि जो देखने से सीखता है वो सिखाने से नहीं सीखता है। तो मेरी बेटी हमेशा मेरे साथ रहती है, आपने मेरी सारी वीडियोस में देखा होगा ऑलमोस्ट कि जब भी मैं कुछ क्रिएट कर रही होती हूँ, कुछ बना रही होती हूँ, तो मेरी बेटी हमेशा मेरे साथ होती है और मैं उसको हमेशा ये अपॉर्चुनिटी देती हूँ, उसको हमेशा ये फ्रीडम देती हूँ कि वो जो करना चाहती है वो कर सकती है, ताकि उसमें भी वो you know एक क्यूरियोसिटी हो, एक विलिंगनेस हो वो चीज़ करने की। तो बच्चों को इसी तरीके से दी जाती है ये चीज़ें उनकी अपब्रिंगिंग में।
तो आप भी अपने बच्चों को, अगर आपके पास बच्चे हैं तो अपने बच्चों को इस तरीके से अपने साथ एंगेज रखिए, उन्हें इनोवेटिव बनाइए, उन्हें क्रिएटिव बनाइए। यही चीज़ें होती हैं जो बच्चों को क्रिएटिव और इनोवेटिव बनाती हैं। और ये देखिए डिज़ाइन बन के रेडी है आपके सामने। I hope कि आपको ये डिज़ाइन पसंद आया होगा। वो पहला डिज़ाइन था और ये सेकंड डिज़ाइन है। कुछ इस तरीके से लगेगा ये हैंगिंग होने के बाद, जब आप इसे हैंग करेंगे अपनी वॉल पे। लग रहा है ना खूबसूरत। I hope कि आपको मेरी क्रिएटिविटी पसंद आई होगी। तो अगर पसंद आई है तो प्लीज़ मेरी वीडियो को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। साथ ही मुझे बताइएगा ज़रूर कि आपको मेरी क्रिएटिविटी कैसी लगी। ऐसी क्रिएटिव वीडियोज़ मैं आप लोगों के लिए लेकर आती रहूँगी। तो अभी के लिए इतना ही। मैं Meera Kataria saying bye to all and please take very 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 good care of yourself and don't forget to say wow. So अपने गिफ्ट हैम्पर में मैंने कुछ इस तरीके से इसको इंक्लूड किया है जो देखने में बहुत खूबसूरत लग रहा है और देने में भी बहुत अच्छा लगता है। तो आप भी अपने फ्रेंड्स को कुछ इसी।